टीम इंडिया की हार से उदास हैं ये एक्टर, विराट कोहली को बताया इतिहास का सबसे खराब कैप्टन। क्रिकेट वर्ल्ड कप दो हज़ार उन्नीस के सेमीफाइनल मैच में टीम इंडिया की हार ने देश के आम से लेकर खास तक सभी क्रिकेट प्रेमियों को हिलाकर रखी दिया। बुधवार को हुए सेमीफाइनल मैच में टीम इंडिया को न्यूजीलैंड से हार का सामना करना पड़ा। भारत की हार को लेकर तमाम सोशल मीडिया यूजर्स इसके पक्ष और विपक्ष में अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। सेमीफाइनल मैच हारने के बाद टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली सोशल मीडिया यूजर्स के निशाने पर आ गए हैं। क्रिकेट प्रेमी ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम के जरिए अपना गुस्सा जाहिर कर रहे हैं। इस बीच बॉलीवुड एक्टर और प्रोड्यूसर के आर के कमाल खान ने भी टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली की आलोचना की है। यहां तक कि उन्होंने विराट को टीम इंडिया की कप्तानी छोड़ने तक की बात कर दी है। बुधवार को इंडिया की न्यूजीलैंड से करारी हार के बाद के आर के ने विराट कोहली की आलोचना करते हुए बैक टू बैक कई ट्वीट किए। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा, टीम इंडिया की सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि उन्होंने न्यूजीलैंड को बहुत हल्के में लिया। उन्हें तो ये लगा कि न्यूजीलैंड से मैच हलवा जैसा है, लेकिन भारतीय खिलाड़ी ये नहीं जानते थे कि न्यूजीलैंड के गेंदबाज उन्हें रनों के लिए रुला देंगे। हार के बाद कप्तान विराट कोहली की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जिक्र करते हुए के आर के ने अपने ट्वीट में आगे लिखा, विराट कोहली ने कहा कि दर्शकों को हमें जीत हो या हार, दोनों ही मौकों पर सपोर्ट करना चाहिए। भाई आप जरा ये बता दो कि आप जीते कब थे? आप तो I P L तक नहीं जीत सकते, आप हारे हुए खिलाड़ी हैं और चाहिए हैं कि लोग आपको फिर भी बेहतर खिलाड़ी कहते रहें। के आर के यहीं नहीं रुके, उन्होंने विराट कोहली पर गुस्सा करते हुए इतिहास का सबसे खराब कप्तान तक बोल डाला। उन्होंने ट्वीट किया, इसका आप इससे बेहतर नहीं खेल सकते, आप कभी I P L जीत नहीं सकते हैं और वर्ल्ड कप तो भूल ही जाओ। आपको अच्छी तरह से पता होना चाहिए कि आप इतिहास के सबसे खराब कप्तान हैं। इसके अलावा के आर के ने विराट कोहली को लेकर और भी कई बातें की।